जै वलेना दोस्तों बड़ा टूबेस के का फ्लेट सब्तर गज का स्लाइब एरिया 62.5 स्क्वेर यार्डों पेपर मेल मेट्रो नाइन से सिर्फ 800 मिट्र के डिस्संस पर और नवादा मेट्रो सेशन से सर्फ एक किलोमेट्र के डिस्संस पर यानि कि 7-8 मिनिट्स की वाकिंग डिस्संस पर आप मेट्रो सेशन पहुन सकते हैं फर्न साइट का फ्लेट है दोस्तों विद लिफ्स है विद का पार्किंग है रेजिटर्ट पॉपर्टरी है तो लोन भी आप इसली करवा सकते हैं और इनकेज आपकी पॉफाइल अगरतिक हुई तो मैं आपका लोन एलाइसी से भी करवा सकता हूँ तो चलिए शुद करते हैं दोस्तों एक शांदाग से विजिट आपके इस 2BSK बड़े फ्लेट की यह है दोस्तों आपका 2BSK का फ्लेट और यहां से आपकी एंटरेस्ट रहने वाली है आपके 2BSK फ्लेट में और अंदर एंटरी करने के बाद भी काफी बड़ा लिविंग स्पेस आपको मिलता है जिसके साइज के अगर बात करूं तो 16ft बाई और almost 10.5ft का साइज इसका आपको मिलता है L-type का सोफा आप यहां पर इज़ी लगा पाएंगे पीछे की दो वाल्स आपको डिजाइनर मिलती है सिलिंग की अगर बात करें तो सिलिंग के डिजाइन भी यहां पर काफी शांदार आपको मिलने वाला है विज चैंडलेर और विज फैन दोस्तों हमने इस सिलिंग आपके लिए बनाई है इसमें कॉप लाइट का काम भी आपको मिलेगा और साथ में जो LED लाइट्स हैं वो भी आपको मिलेंगी सोफे के ठीक सामने काफी बड़ा TV पैनल मिलता है आपको यहाँ पर पूरी वाल को ही हमने और बॉस्त कवर कर लिया है जिससे कि आपकी लिविंग स्पेस की यह ब्यूटी है वो इन्हेंस हो सके इस तरह भी आपको नीश मिलती है दोस्तों नीच यह आपको काफी स्टोरिज मिल जाती है ओपन स्पेस भी मिलता है completely fitting के साथ आपको यह TV फैनल मिल जाता है और यहाँ पर audio roll phone के दोस्तों हमने आपके लिए लगाया है जिससे कि आप अपने safety सुनिशित कर सकें कि कौन आपके gate पर आया है और यहीं से अपने gate को main gate को parking वाले gate को open कर सकें तो यह दोस्तों आपका living space है मुझे पूरी उमिद है कि living space आपको ज़रूर पसंद आया होगा अब हम बात करें कि हमारे bedroom स्की लेकिन bedroom में जाने से पहले मैं आपको आपकी kitchen दिखा देता हूँ क्योंकि kitchen यहाँ पर काफी ultimate बड़ी और शांदार आपको मिलने वाली है यह kitchen दोस्तों काफी माइनों में खास हो जाती है क्योंकि एक तो यह living space से बिल्कुल separate है यानि कि living space में बैठे हैं लोगों से यह बिल्कुल separate है यहाँ पर L-type का आपको top मिलता है आप देख सकते हैं green night का work आपको मिलेगा इस तरफ आपको sharp मिलती है यानि की proper ventilation मिलने वाला है नीचे और उपर दोनों तरफ आपको storage इसमें मिल जाती है और tile work भी दोस्तों काफी अच्छी quality का आपको मिलेगा जिसे इसकी get up भी अच्छी होगी और साथ में आपको look and feel भी इस kitchen का काफी अच्छा लगने वाला है तो काफी wide बड़ी और शांदर ये kitchen है दोस्तों इसके अलावा freeze के अगर बात करें तो यहाँ पर अपना freeze आप easily install कर पाएंगे अब बात करेंगे हमारे पहले bedroom की तो यहाँ आपको आपको फुली फरिश प्रैट लेते हैं तो आपको ये quality work भी मिलेगा otherwise हम आपको यहाँ पर बाल पेपर लगा कर देंगे इस room में दोस्तों हमने यहाँ पर आपको completely fittings भी दी है इनके से अगर अपना टीवी आप यहाँ पर mount करना चाहते हैं तो टीवी भी easily लगा पाएंगे और उपर की तरफ हमने आपको AC की fitting भी है इस room में भी आपको जो फॉल सिनी के design से यह मिल जाते हैं और इस room के साथ हमने आपको washroom भी attach दिया है आप देख सकते हैं almost square में आपका यह washroom है designer tile work के साथ है roof height तकी tiles हैं दोस्तों साथ में shaft आपको मिलती है ventilation के लिए और जितने भी fitting's आपको मिलेगी वो सारी के सारी अच्छी quality की हाम पर रहने वाली है तो यह हमारा master bedroom है जो कि attach washroom के साथ आपको मिलता है अब हम लोग बात करेंगे हमारे second bedroom के बारे में यह है हमारा second bedroom और second bedroom हमारा balcony के बिल्कुल साथ है तो उमीद है दोस्तों कि यह भी आपको ज़रू पसंद आएगा size के लियाद से भी काफी अच्छा है यहाँ पर अपना 626 का bed आप इसनी लगा पाएंगे एक तरफ आपको water मिलती है जो की काफी बड़े size की है पीछे आगें दोस्तों आपको coolting वर्ज मिलेगा इनकेस अगर आप फुली फरिज फैट लेते हैं अदर्वाइस आपको यहाँ पर wall paper लगा कर देंगे ceiling के design यहाँ भी आपको शांदार मिल जाते हैं size के अगर बात करो तो almost 7 feet by और 5 feet का washroom आपको मिलता है अगें आपको designer tile work मिलता है यहाँ पर काफी बड़ी window आपको मिल जाती है और यहाँ पर भी आपको जो fittings मिलेगी वो सारी की सारी high quality की मिलने वाली है इसके बाद दोस्तों बात करेंगे हमारी balcony के बारे में और balcony से मैं आपको दिखाता हूँ कि बाहर की location कैसी है यह आपकी balcony है दोस्तों और balcony के सामने यह जो ground है यह school का playground है पहले भी हमने एक building यहाँ पर बनाई है और उसमें भी आपको इसी तरह का playground हमने दिखाया था यह ground दोस्तों always हमेशा ऐसे ही open रहने वाला है चलिए बात करते हैं आपके balcony की तो यहाँ पर आपको स्कील की rally मिलती है complete elevation पर आपको tile work मिलेगा और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर washing area भी आपको मिलता है tap, switching circuit और साथ में पाने निकलने के लिए space भी आपको यहाँ पर मिल जाता है और यहाँ पर elevation पर zubi tiles हमने लगाई है बाहर की तरफ उन सब tiles पर हमने fasteners का इसमाल किया है जिसे की tile गिरने की परिशानी कभी भी ना है और आपके building life long हमेशा ऐसे ही चमकती रहे तो यह है दोस्तों आपका 22.5 square yard on paper है slab area की बात करें तो 70 square yard है अगेर मैं आपको पता देता हूँ कि main road से सरफ 800 meter के distance पर है metro station से सरफ 1 km के distance पर है सामने की जो रोड है almost 20 feet की है और सामने की location आप देख चुके हैं दोस्तों with lift है, with car parking है और loan भी आप LIC से ले सकते हैं इनके साब की profile उसके according होगी तो अब बात करते हैं इसकी कीमत की तो इसकी कीमत हमने description box में डाल दी है इतने floor wise rates में फोड़ा सा variation है दोसो तो वो भी हम लोग उसमें डाल देंगे तक आप देख पाएं कि किस floor की क्या कीमत है और बहुत सारे amazing और शांदार fat देखने के लिए जुड़े रहें Guru Mahadir Real Estate Private Limited के साथ जैब होने नाथ